नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले CCH vs COV के मैच के बारे में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मैच के डिटेल्स के बारे में, पिच रिपोर्ट के बारे में, दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रहेगी उसके बारे में, कुछ इंटरेस्टिंग स्टैट्स स्टैट्स मैं आपको दिखाने वाला हूँ जिससे कि आपका अच्छी खासी हेल्प हो जाएगी एक विनिंग टीम बनाने में। आ, मैं कुछ प्लेयरों के भी स्टैट्स आपको दिखाने वाला हूँ जिससे कि आपको खुद की एक अच्छी खासी विनिंग टीम बनाने में काफ़ी हेल्प हो जाएगी, मदद हो जाएगी, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। आखिर में ऑफकोर्स आपको मैं तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम भी दिखाने वाला हूँ जिससे कि आप अपनी मतलब अर्निंग कर सकते हैं अच्छी खासी, या फिर ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं मैच के डिटेल से। मैच है Chattogram Challengers versus Comilla Victorians के बीच, यानी CCH vs COV के बीच ये मैच है। बांग्लादेश प्रीमियर लीग के ये मैच है दोस्तों, और ये मैच है तेरहवीं मतलब थर्टीनथवीं मैच ये है। वेन्यू की अगर बात करें तो जहूर अहमद चौधरी स्टेडियम चटग्राम में। डेट और टाइमिंग की अगर बात करें तो थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी यानी आज के दिन दोपहर को बारह बजे मैच होने वाला है। आप ये मैच देखना चाहते हैं तो ज़रूर देख सकते हैं, फैन कोड पर लाइव स्ट्रीमिंग चलेगी। अब बात करते हैं सबसे इम्पोर्टेंट हिस्से की, जो है pitch report. The wicket will be favour the batters more, having said the bowlers will get opportunities pick wickets are as well. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे बैटिंग तो चलने ही वाली है, लेकिन ऐसा नहीं कि यहाँ पे गेंदबाजों को साथ नहीं मिलेगी, यहाँ पे गेंदबाजों को भी साथ मिल सकती है। Overall we can say it good sporting wickets and batting first is good option. जी हाँ दोस्तों, कुल मिला के यहाँ पे दोनों को मदद मिल सकती है। एक स्पोर्टिंग विकेट है ये दोस्तों, और सबसे बड़ी बात तो ये है यहाँ पे जो भी टॉस जीतेगा बैटिंग फर्स्ट ले सकता है। ये एक अच्छा ऑप्शन रहेगा क्योंकि सेकंड इनिंग में हो सकता है कि पिच थोड़ा स्लो हो जाए। अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों की लास्ट पाँच मैचेस में परफॉर्मेंस किस तरह से रहा रहा, रहा है, तो उसके बारे में अभी बात कर लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं CCH की, जो लास्ट पाँच मैच में किस तरह से परफॉर्मेंस रहा है, तो कुछ इस तरह से रहा है, win loss win win loss, यानी कुल मिला के उन्होंने लास्ट पाँच पाँच मैचेस में तीन विन किए और दो लॉस किए, यानी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है।
अब बात कर लेते हैं COV के परफॉर्मेंस की, तो उनका कुछ इस तरह से रहा है, win win loss loss win, यानी यहाँ पे भी इनका भी परफॉर्मेंस अच्छा रहा है। तीन मैचेस जीते, दो मैचेस हारे, दोनों का परफॉर्मेंस सेम टू सेम रहा। अब इस पिच पर बात करें तो टोटल एवरेज स्कोर लास्ट पाँच मैचेस में एक सौ चौंसठ का रहा है, मतलब एवरेज स्कोर एक सौ चौंसठ का रहा है, लास्ट पाँच मैचेस की बात कर रहा हूँ मैं। अब बात कर लेते हैं first winning average score in last पाँच मैचेस, वो रहा है एक सौ सड़सठ का, टोटल से एक सौ तीन रन ज़्यादा रहा है। दोनों के बीच के हेड टू हेड की बात कर रहे तो यहाँ पे दोनों के बीच कुल पाँच मैचेस हुए, जिसमें तीन COV ने जीते हैं तो दो ही CCH जीत पाई है। तो यहाँ पे अगर आज CCH जीत जाती है तो बराबरी हो सकती है, या फिर COV जीत जाती है तो एक दो मैचेस ज़्यादा जीत जाएगी। अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों के प्रोबेबल इलेवन के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं CCH यानी चटग्राम चैलेंजर्स की प्रोबेबल इलेवन की, तो कुछ इस तरह से रह सकते: K Lewis, Will Jack, Afif Hossain, Sabbir Rahman, Mehedi Hasan Miraz, B Vowell, Naeem Islam, N Ahmed, R R Raja, Shoriful Hasan Islam माफ कीजिएगा, और एम चौधरी। इस तरह से रहेगी चटग्राम चैलेंजर्स की या फिर CCH की प्रोबेबल इलेवन या फिर प्रेडिक्टेड इलेवन या फिर प्लेइंग इलेवन भी कह सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कोमिला विक्टोरियंस की प्रोबेबल इलेवन की, तो वो कुछ इस तरह से रह सकते हैं: C Delport, M Hasan, Faf du Plessis, M Haque, Imran Kayes, K Jannat, M Islam Ankon, N Islam, S Islam, Tanvir Islam और मुस्तफिजुर रहमान। इस तरह से रह सकते हैं कोमिला विक्टोरियंस के प्रोबेबल इलेवन या फिर आप इसे प्रेडिक्टेड इलेवन या फिर प्लेइंग इलेवन भी कह सकते हैं। अब मैं आपको कुछ प्लेयरों के स्टैट्स दिखाने वाला हूँ, जिससे कि आपको अपनी खुद की एक विनिंग टीम बनाने में आसानी हो जाएगी, हेल्प हो जाएगी, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। तो इसे हम हॉट पिक्स या टॉप पिक्स कहेंगे। तो सबसे पहले हमारे हॉट पिक्स है बी होवेल। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, in five matches he has scored 158 run and average is 52.66 and strike rate is 188.09 while he also has pick one wicket. जी हाँ दोस्तों, ये हर मैच में अपना परफॉर्मेंस सुधारते जा रहे हैं। पिछले मैच से पहले इनका एवरेज उनचास का था, अब उनका एवरेज बावन पॉइंट छियासठ का हो गया। इन्होंने पाँच मैचेस जो भी खेले हैं इसमें एक सौ अट्ठावन रन बनाए और एक सौ अट्ठासी से भी ज़्यादा का उनका स्ट्राइक रेट है। साथ ही साथ इनको एक विकेट भी मिला है।
तो काफ़ी ज़बरदस्त पिक है दोस्तों, इनको ज़रूर पिक करना है। अगर बात करें अगले हॉट पिक्स की तो ये भी उनके टक्कर के पिक है दोस्तों। ये है Will Jack. In five matches he has scored 154 run at average of 30.8 and high score is 52। जी हाँ दोस्तों, इनका एवरेज भले ही उनसे कम है लेकिन रन में वो ज़्यादा पीछे नहीं है, सिर्फ चार रन कम है। इन्होंने भी लास्ट मतलब इन्होंने भी पाँच मैचेस में एक सौ चौवन रन बनाया है। इनका एवरेज है 30.8, मतलब 30.8 का एवरेज है और इनका हाई स्कोर है बावन रनों का। अगले हमारे हॉट पिक्स है दोस्तों M Hasan Joy. He played his natural inning, scored eight forty eight run from thirty five balls in the last game against the Fortune Barishal. जी हाँ दोस्तों, बर्शिशाल के खिलाफ उन्होंने लास्ट मैच में 35 गेंदों में 48 रनों के काफ़ी बढ़िया पारी खेली थी। इसमें उन्होंने छः फोर और एक सिक्स लगाया था। अब बात कर लेते कि जन्नत की काफ़ी बढ़िया पिक है दोस्तों, ये भी काफ़ी बढ़िया है, इसीलिए इनको हॉट पिक्स में डाला रखा गया है, मैं मैंने रखा है। He has performed really well in the last couple of matches. दो लास्ट मैचेस में इन्होंने बढ़िया परफॉर्मेंस किया है। He has scored 47 run at an average of 47। जी हाँ दोस्तों, इनका इन्होंने दो मैचेस में सैंतालीस रन बनाए और एवरेज भी उनका सैंतालीस का है और साथ ही साथ तीन विकेटें भी इनको मिली है और इनकी इकोनॉमी भी 6.6 की है, जो कि काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। अगले जो हमारे हॉट पिक्स है दोस्तों, एस इस्लाम है। इन्होंने अभी तक पाँच मैचेस खेले और पाँच मैचेस में उन्होंने सात विकेट हासिल किए और उनका बेस्ट है, एक मैच में ही उन्होंने चार विकेट लिए थे, तो इसीलिए मैंने इनको भी हॉट पिक्स में रखा है। हम ज़रूर कोशिश करेंगे इनको हर टीम में लेने की। अब बात करते हैं लास्ट हमारा जो हॉट पिक्स है एन अहमद। इन्होंने भी लास्ट मतलब इन्होंने भी जो पांच मैचेस खेले उसमें सात विकेट लिए, जो कि काफ़ी बढ़िया है दोस्तों और काफ़ी अच्छी गेंदबाजी ये दोनों कर रहे हैं, तो ज़रूर इन दोनों को अपनी टीम में लेने की हम ज़रूर कोशिश करेंगे। तो आप भी इसी तरह से अच्छी खासी टीम बना सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब ड्रीम इलेवन के ऐप पे चल लेते हैं और देख लेते हैं ड्रीम इलेवन की तीन विनिंग टीम्स, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग जीत सकते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हम ड्रीम इलेवन के ऐप पे आ चुके हैं और मैं आपको कौन सी मैच के बारे में हम बात कर रहे हैं वो मैच हाईलाइट करके दिखा रहा हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जिस मैच के बारे में अभी हम बात कर रहे हैं, तो इस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो आपको क्रिएट टीम पर क्लिक करनी होगी, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाऊंगा किस किस को आपको लेना किस को नहीं लेना है और आखिर में किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, माई टीम पर क्लिक कर लेते और पहली टीम, आज मैं आपको चार टीमें बताऊंगा दोस्तों। पहली टीम पर क्लिक कर लेते और आपको शुरुआत करते एडिट करके देखते। पहली टीम में मैंने ऑफकोर्स के लेविस को लिया है कीपिंग में, बाकी किसी और को नहीं लिया है। एक और ऑप्शन है, हम ज़रूर ट्राई करेंगे एक आध टीम में, लेकिन अभी मैं के लेविस के साथ ही जाने वाला हूँ। बैटिंग की अगर बात करें तो यहाँ पे मेरे पास तीन बल्लेबाज है। ऑफकोर्स फाफ डुप्लेसिस को मैंने लिया है, शब्बीर रहमान को लिया है, Will Jack को लिया है। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो मेरे पास चार ऑलराउंडर है। बी वोवेल को मैंने ले लिया है। ऑफकोर्स आप सबको स्टैट्स मैंने काफ़ी बताए थे, उसमें उनके भी थे। के जन्नत को भी लिया है, ये भी काफ़ी बढ़िया है। उसके बाद एम हसन मिर्ज़ा को मैंने ऑफकोर्स हर टीम में लूँगा, इनको भी नहीं छोड़ सकते। अगर बात करें तो एन इस्लाम को भी मैंने यहाँ पे ले लिया है। तो कुल मिला के चार गेंदबाजों को मैंने ले लिया है। हाँ, माफ़ कीजिएगा, ऑलराउंडर्स को ले लिया है। अगर गेंदबाजी पर चलते तो गेंदबाजी में देख सकते हैं मुस्तफ़िजुर रहमान को लिया है, एस इस्लाम और एन अहमद दोनों को लिया है। जैसे कि हमने स्टैट्स में देखा था, इन दोनों ने सात सात विकेट अभी तक पाँच मैचेस में लिए। चलिए कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन Will Jack को, जी हाँ दोस्तों Will Jack, जैसे कि हमने स्टैट्स में देखा Will Jack और बी वोवेल, जी हाँ दोस्तों इन दोनों को मैंने यहाँ पे कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया। दोनों की दोनों बढ़िया फॉर्म में है और अच्छे खासे बैटिंग और बॉलिंग कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं। चलिए दोस्तों टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं के लेविस को मैंने कीपिंग में लिया है, बाकी किसी और को मैं अभी फिलहाल नहीं लेने वाला। बैटिंग की अगर बात करें तो फाफ डुप्लेसिस को मैंने लिया है, शब्बीर रहमान को लिया है, Will Jack को लिया है। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो चार ऑलराउंडर्स है मेरे पास। बी वोवेल को मैंने लिया, के जन्नत को लिया है, एन इस्लाम को लिया है और एम हसन मिर्ज़ा को इस टीम में शामिल किया है। अगर बात करें गेंदबाजी की तो ऑफकोर्स मुस्तफ़िजुर रहमान को ले लिया है, एन अहमद को लिया है और एस इस्लाम को लिया है। तो इस तरह से मेरे पास काफ़ी अच्छे अच्छे बैट्समैन है, काफ़ी अच्छे अच्छे ऑलराउंडर्स है, अच्छी खासे गेंदबाज है और एक अच्छा खासा कीपर हो चुका है। तो हमने क्रेडिट भी ख़त्म कर दिए दोस्तों, यानी कुल मिला के हमारे काफ़ी बढ़िया टीम बन चुके हैं। तो मैं ऑफकोर्स आपको सजेस्ट करूंगा कि आप अगर इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा है, लेकिन स्मॉल लीग के लिए भी ज़रूर यूज़ कर सकते हैं, ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप ग्रैंड लीग के लिए इस टीम को यूज़ करेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आप ग्रैंड लीग जीत भी सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से देखिए दोस्तों, मुझे लगता है कि ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, आपका अपने हिसाब से कीजिए, इस टीम को यूज़ कीजिए। इस टीम के कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर फिर से बात करें तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इस टीम का कैप्टन बनाया है Will Jack को और वाइस कैप्टन बनाया है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं Will Jack को कैप्टन और बी वॉवेल को वाइस कैप्टन बनाया। दोनों की दोनों बेस्ट है, हम सब ने इनके स्टैट्स भी देखे थे, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है। तो ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं, इन दोनों पर भरोसा कर सकते हैं। कहीं ना कहीं आप उल्टा भी कर सकते हैं, बी वॉवेल को कैप्टन और Will Jack को भी वाइस कैप्टन बना सकते हैं, लेकिन मैं आगे और एक टीम में आपको ज़रूर करके दिखाऊंगा। तो फिर से काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। फिर से एक बार कह दूंगा ग्रैंड लीग के लिए लगाएंगे तो ज़्यादा बेटर है, लेकिन आप स्मॉल लीग के लिए भी ज़रूर इस टीम को यूज़ कर सकते हैं। अब चलते इस टीम को क्लोज कर लेते, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे भी मैंने के लेविस को ही लिया है कीपिंग में, अभी किसी और को नहीं लेने वाला हूँ। बैटिंग पर चलते तो तीन ही बल्लेबाजों को मैं ले रहा हूँ। यहाँ पे मैंने फाफ डुप्लेसिस को ड्रॉप करके एम हक को ले लिया है। इसके अलावा मैं Will Jack को भी ले रहा हूँ और यहाँ पे आई काइल्स को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। इन तीनों ने अभी तक अच्छा परफॉर्मेंस किया तो ज़रूर आप इन तीनों को अपनी टीम में ले सकते हैं, शामिल कर सकते हैं। ऑलराउंडर्स पर चलते तो फिर से चार ऑलराउंडर्स है और यहाँ पे बी वॉवेल है मेरे पास, के जन्नत भी है, मेहंदी हसन मिर्ज़ा को भी मैंने लिया है और एन इस्लाम को भी इस टीम में शामिल कर लिया है। तो इस तरह से चार हमारे पास ऑलराउंडर्स है और चारों ने अभी तक बेस्ट परफॉर्मेंस किया, तो ज़रूर आप इन चारों को अपनी टीम में ले सकते हैं, चारों पर भरोसा कर सकते हैं। गेंदबाजी की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं मुस्तफ़िजुर रहमान को ड्रॉप कर दिया मैंने, एन अहमद को पिछले टीम में नहीं ले पाया था, इस टीम में ज़रूर लूँगा। अगर बात करें अगले दो गेंदबाज की तो टी इस्लाम को लिया और एम चौधरी को लिया। तो इस तरह से ये तीनों भी काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं, ज़रूर आप इन तीनों को ले सकते हैं, इन तीनों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो हमारी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने मेहंदी हसन मिर्ज़ा को कैप्टन बनाया दोस्तों, काफ़ी बढ़िया क्रिकेट खेल रहे, काफ़ी अच्छे बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं। तो जिससे आपको इनको अगर आप कैप्टन बनाएंगे या तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। तो इसलिए मैंने इनको कैप्टन बनाया। वही अगर वाइस कैप्टन बात करें तो के लेविस को मैं इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ।
क्योंकि ये भी अच्छी खासी बैट्समैन है और अच्छी खासी कीपिंग भी कर सकते हैं। तो इनको भी अगर आप कैप्टन या वाइस कैप्टन बनाएंगे तो ज़रूर आपको ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। तो इसीलिए मैंने इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया है। चलिए दोस्तों टीम प्रीव्यू करा लेते। इस टीम का, इस टीम में मैंने कीपिंग में वापस के लेविस को लिया है, इसके अलावा किसी और कीपर के साथ मैं नहीं जाने वाला हूँ। अगर बात करें बैटिंग की तो आई कैस को मैंने लिया है, एम हक को लिया है और Will Jack को लिया है। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो ज़्यादातर ऑलराउंडर सभी प्लेयर इनको ही लेंगे, जैसे कि है बी ववेल, के जन्नत, एन इस्लाम और एम हसन मिर्ज़ा। अगर बात करते हैं गेंदबाजी में मैंने आ, कुछ चेंजेस ज़रूर कर लिए, देख सकते हैं एन अहमद को लिया, टी इस्लाम को लिया और एम चौधरी को लिया। तो जितने भी हमने यहाँ पे प्लेयर सजेस्ट चेस लिए हैं सभी ने अब तक काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया है। सभी के साथ आप जा सकते हैं और इस टीम को भी ज़रूर आप ग्रैंड लीग के लिए और स्मॉल लीग के लिए दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, क्योंकि ग्रैंड लीग में मल्टीपल टीम लगाएंगे तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है आपको। आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर आपके दो चार टीमें तो कम से कम आपको अच्छी खासी अर्निंग करा के दे सकते हैं, प्रॉफिट करा के दे सकते हैं। तो इसमें से भी ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है ग्रैंड लीग, ग्रैंड लीग के लिए भी और स्मॉल लीग के लिए भी। आप अपनी मर्ज़ी से इस टीम को यूज़ कीजिए, ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करनी है फिर स्मॉल लीग के लिए यूज़ करनी है, आप अपनी मर्ज़ी से चूज़ कीजिए। चलिए दोस्तों कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करते हैं तो मैंने यहाँ पे देख सकते हैं वाइस कैप्टन बनाया के लेविस को और कैप्टन बनाया मेहंदी हसन मिर्ज़ा को। दोनों अच्छे फॉर्म में, दोनों अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं, पर मेहंदी हसन अच्छी खासी गेंदबाजी भी कर सकते हैं। तो ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाएंगे तो आपको ज़्यादा फायदा हो सकता है, आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग पक्का कर सकते हैं। काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए इस टीम को भी क्लोज कर लेते, सेव कर लेते और आपको तीसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ। तो तीसरी टीम में मैंने आखिरकार एम इस्लाम अनकॉन को ले लिया है दोस्तों, क्योंकि इनको एक कम से कम एक जगह पे लेना ज़रूरी है, नहीं तो हम अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते तो हमें पछतावा हो सकता है, इसीलिए मैंने इनको यहाँ पे ले लिया। बैटिंग की बात करें तो मैं चार बल्लेबाजों के साथ जा रहा हूँ। शब्बीर रहमान को लिया है मैंने, सी डेलपॉट को लिया है, Will Jack को लिया है और एम हसन जॉय को यहाँ पे ले लिया है। तो चार बल्लेबाज है कुल मिला के मेरे पास। पहली टीम में पहली बार मैंने चार बल्लेबाजों को लिया है। इसके बाद ऑलराउंडर्स पर चलते तो यहाँ पे बी वॉवेल को मैंने ले लिया है, एम हसन मिर्ज़ा को लिया है और ए हुसैन को भी इस टीम में ले लिया है। तो इस तरह से काफ़ी चेंजेस किए हैं, लेकिन अच्छे खासे चेंजेस है। ज़रूर आप इन इस तरह से टीम बना सकते हैं, आप ज़रूर इस इस टीम को भी यूज कर सकते हैं। गेंदबाजी पर चलते तो यहाँ पे भी कुछ चेंजेस किए, एस इस्लाम को लिया है, एन अहमद को लिया है और दूसरे वाले एस इस्लाम को भी यहाँ पे मैंने ले लिया है। तो ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है। ज़रूर कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं।
तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मैंने इस टीम में शब्बीर रहमान को कैप्टन बनाया और Will Jack को वाइस कैप्टन बनाया। दोनों की दोनों बढ़िया क्रिकेट खेल रहे, अच्छे खासे रन बना रहे, बैटिंग से काफ़ी बढ़िया इम्प्रेस कर रहे, तो ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं, इन दोनों पर दाव लगा सकते हैं। चलिए दोस्तों, इस टीम को भी प्रीव्यू कर लेते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर मेरे पास कीपिंग में एम इस्लाम को लिया है, इन्होंने ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया है, ज़रूर आप इनको साथ साथ सकते हैं। Shabbir Rahman, C Delport, Will Jack और एम हसन जॉय, इस तरह से चार बल्लेबाजों को मैंने इस टीम में लिया है, तो ज़रूर आप इस तरह से भी कर सकते हैं। ये भी टीम आपको अच्छी खासी बनने वाली है दोस्तों। बी हॉवेल, ए हुसैन और एम हसन मिर्ज़ा, इस तरह से तीन ऑलराउंडर्स को मैंने लिया है। अगर गेंदबाजी की बात करें तो एन अहमद, एस इस्लाम और दूसरे वाले एस इस्लाम, इस तरह से तीन गेंदबाजों को इस टीम में शामिल कर लिया। तो ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है दोस्तों। ज़रूर आप इस टीम को सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, क्योंकि थोड़ी मुश्किल है यहाँ पे स्मॉल लीग जीतना, क्योंकि यहाँ पे मैंने सी डेलपॉट को भी लिया है, एम हसन जॉय को भी लिया है। ये दोनों प्लेयर अभी तक इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाए। एम एम इस्लाम इन अनकॉन भी इतना बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं कर पाए। मैंने ग्रैंड लीग के लिए स्पेशली इनको लिया है, तो इसी वजह से आप इसे ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ मत कीजिएगा। कुल मिला के कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो शब्बीर रहमान को कैप्टन, Will Jack को वाइस कैप्टन बनाया। तो ये अगर सही पड़ जाते हमारे सारे प्लेयर्स तो आपको ग्रैंड लीग जिता सकते या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग करा सकते, क्योंकि हमने कैप्टन और वाइस कैप्टन भी काफ़ी बढ़िया चूज़ किए। शब्बीर रहमान काफ़ी बढ़िया खेल रहे, वही Will Jack को तो हमने स्टैट्स में भी देखा काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा है। तो ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं। और इस तरह से थोड़े अटपटे से चेंजेस हमने किए हैं, तो ऐसे ही टीमें हमेशा ग्रैंड लीग जीतती है दोस्तों। जैसे कि आपने चेक करके देखा ही होगा कि ग्रैंड लीग जीतने वाले प्लेयरों मतलब टीम्स में काफ़ी अलग-अलग प्लेयर रहते हैं जो कि हम सोच भी नहीं सकते, तो इसीलिए मैंने इस तरह से ये टीम बनाई है। तो ज़रूर इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप एक आध टीम पेड़ भी जाए तो टेंशन नहीं लेना है दोस्तों, लेकिन अगर सोचिए अगर ये सक्सेस हो जाते हैं तीनों प्लेयर तो आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं और आपको ग्रैंड लीग जिताने में हेल्प कर सकते हैं। तो इसीलिए थोड़ी अलग टीम बनानी, एक आध टीम ज़रूर बनानी चाहिए, चाहे वो हार भी जाए कोई प्रॉब्लम नहीं दोस्तों, उसका टेंशन ना मत लीजिएगा। लेकिन जिस दिन भी दिन आपके ऐसे कॉम्बिनेशन सही पड़ जाए आपको ग्रैंड लीग जिता सकते हैं। चलिए दोस्तों, इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और आखिर में आपको चौथी और आखिरी टीम में आपको दिखा रहा हूँ।
तो यहाँ पे फिर से देख सकते हैं मैंने के लेविस को ले लिया है, इसके अलावा किसी और को नहीं लूँगा। ऑल माफ़ कीजिएगा, कीपिंग में, बैटिंग में फिर से तीन बल्लेबाजों को लिया, शब्बीर रहमान को, Will Jack को और आई काइज को भी इस टीम में ले लिया। ऑलराउंडर्स की बात करें तो बी वोवेल को लिया है, यहाँ पे देख सकते हैं एन इस्लाम को लिया है, के जन्नत को लिया है और मेहंदी हसन मिर्ज़ा को भी यहाँ पे ले लिया है। तो <clears throat> यहाँ पे चार ऑलराउंडर्स मेरे पास हो चुके हैं, लेकिन यहाँ पे एस एन इस्लाम मैंने थोड़े दूसरे वाले लिए, यहाँ पे दो एन इस्लाम है, तो जिन्होंने एक सौ पिचहत्तर पॉइंट दिए उनको मैंने अभी तक पहली टीमों में लिया था, लेकिन यहाँ पे 135 पॉइंट वाले <coughs> माफ़ कीजिएगा दोस्तों, 135 पॉइंट वाले एन इस्लाम को यहाँ पे लिया है। तो आप ये सोच समझ के कर, मतलब देख के कीजिएगा। चलिए गेंदबाजी पर चलते हैं। गेंदबाजी में देख सकते हैं मुस्तफ़िजुर रहमान को लिया, एन अहमद को लिया और एस इस्लाम को लिया है। यहाँ पे भी दो एस इस्लाम है मेरे ख्याल से, तो आ, सोच समझ के लीजिएगा। 244 पॉइंट वाले एन एस इस्लाम को अभी तक पिछले दो कुछ टीमों में लिया था, लेकिन इस बार 120 पॉइंट वाले एस इस्लाम को मैंने यहाँ पे लिया है। तो ये भी आप कंफ्यूजन हो सकता है, तो ज़रूर ध्यान से कीजिएगा, क्योंकि ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते, कैप्टन और वाइस कैप्टन देख लेते। तो मैंने इस टीम का कैप्टन बनाया बी वोवेल को, अभी तक कहीं भी हम कैप्टन नहीं बना पाए थे, काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा इनका, तो इनको कहीं ना कहीं कैप्टन बनाना ज़रूरी था, तो इसीलिए यहाँ पे मैंने इनको कैप्टन बनाया। वही के जन्नत को भी वाइस कैप्टन मैंने अभी तक नहीं बनाया था, तो ज़रूर आप इनको यहाँ पे वाइस कैप्टन बना सकते हैं। और आप टीम प्रीव्यू कर लेते हैं दोस्तों। एक बात ज़रूर कहूँगा दोस्तों, मैंने जो भी चारों टीमें आपको बताई उनमें जिन जिन को मैंने वाइस कैप्टन बनाया दोस्तों, उन सबको आप अगर आप मल्टीपल्स टीम लगाते हैं, पाँच दस टीमें लगाते हैं या फिर ज़्यादा टीमें लगाते हैं, तो मैंने जिन जिन को वाइस कैप्टन बनाया है उन सबको आप कैप्टन भी लगा सकते हैं, क्योंकि काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है सबका, तो उसके से आपको ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। सिर्फ Will Jack और एच वावेल को मैंने कहीं ना कहीं कैप्टन और कहीं ना कहीं वाइस कैप्टन बना दिया है, तो वो मत कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, तो इसीलिए कह रहा हूँ कि इस तरह से कर सकते हैं, आपको फ़ायदा हो सकता है। फिर से टीम प्रीव्यू कर रहे हैं हम, तो के लेविस को मैंने ले लिया है, आई का इसको लिया है, शब्बीर रहमान को लिया है, Will Jack को लिया है। ऑलराउंडर की बात करें तो मैंने एन इस्लाम को लिया है, बी वोवेल को लिया है, के जन्नत को लिया है, एम हसन मिर्ज़ा को लिया है। अगर बात करें और गेंदबाजी की तो मुस्तफ़िजुर रहमान को लिया, एन इस अहमद को लिया है और एस इस्लाम को लिया है। तो इस तरह से ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है और हमने चेंजेस भी किए हैं दोस्तों, जिससे कि आपको फ़ायदा हो सकता है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। तो मैं इस टीम को भी ज़रूर कहूँगा दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके वेस्ट मत कीजिएगा, क्योंकि ये टीम भी काफ़ी बढ़िया बन चुकी है और आपको ग्रैंड लीग जिता सकती है, फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग करा सकती है। तो कुल मिला के हमारी अच्छी खासी टीम बन चुकी है। कैप्टन और वाइस कैप्टन के बारे में अगर बात करें तो मैंने इस टीम का कैप्टन बी वावेल को बनाया और के जन्नत को वाइस कैप्टन बनाया। दोनों की दोनों बढ़िया कैप्टन और वाइस कैप्टन साबित हो सकते हैं, आपको अच्छी खासी फ़ायदा करा के दे सकते या आपको अच्छी खासी अर्निंग करा के दे सकते और ग्रैंड लीग जिता सकते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे मैंने इस तरह से कैप्टन और वाइस कैप्टन लगाए, आप ज़रूर इस तरह से लगा सकते हैं या फिर आपको चेंज करने तो चेंज भी ज़रूर कर सकते हैं। तो कुल मिला के काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। इस टीम को भी क्लोज कर लेते, सेव कर लेते। और आखिर में आपको यही कहूँगा दोस्तों, इन चारों टीमों में अगर आपको कुछ चेंजेस करने हैं तो आप ज़रूर चेंज कर सकते हैं, लेकिन कैप्टन और वाइस कैप्टन भी अगर चेंज करनी है तो वो भी कर सकते हैं। लेकिन काफ़ी बढ़िया टीमें बनी है, काफ़ी अच्छी कैप्टन और वाइस कैप्टन भी मैंने सिलेक्ट कर लिए, तो ज़्यादा गुंजाइश नहीं है यहाँ पे चेंजेस करने की, लेकिन फिर भी आप करना चाहते तो ज़रूर कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों आप सबको मेरा ये वीडियो और मेरी तीनों टीमें काफ़ी पसंद आई होगी, और अगर पसंद आया तो इसे लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए, और चैनल को अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लीजिए, और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों एक बात आखिर में ज़रूर कहूँगा, मैंने अपने टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहाँ पे जाके आप उसे ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, ताकि मैच के बारे में कुछ भी अपडेट रहती है तो मैं आपको टेलीग्राम के ज़रिए बता सकूँ और आप उस तरह से चेंजेस अपनी टीम में कर सकते हैं। यानी किस किसी को अगर ड्रॉप किया गया है तो उनको छोड़ के आप उनकी जगह पे किसको ले सकते हैं वो मैं आपको ज़रूर बताता रहूँगा। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।